नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं ANGEL TECH ANALYSIS. तो बात करेंगे आज BANKNIFTY के बारे में और BANKNIFTY में जो स्टॉक्स ट्रेड करते हैं उन सब के बारे में बात करेंगे, उनके एनालिसिस करेंगे। बिल्कुल लॉजिक के साथ यहाँ पर बात करने वाले हैं हम। जो भी ट्रेड की हम यहाँ पर चर्चा करेंगे, जो भी यहाँ पर इंडेक्स की हम चर्चा करेंगे, पूरे लॉजिकल हम यहाँ पर बात करेंगे। और आपको मैं बताऊंगा कल के डेट में कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है जहां पर हम ट्रेड कर सकते हैं। आपको सारी ट्रेडिंग आइडिया मैं शेयर करूंगा जो आज हम लोगों ने ट्रेड लिए थे। उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए बात करते हैं BANKNIFTY की इंडेक्स की। तो देखिए BANKNIFTY इंडेक्स में आज जो शुरुआती का जो टाइम था उस टाइम में हमने एक बहुत ज़बरदस्त डाउनफॉल देखने को मिला। आप अगर पहली पाँच मिनट की ही कैंडल देखेंगे तो उससे कहीं ना कहीं आपको एक अंदाजा लग गया होगा कि आज BANKNIFTY जो है स्टार्टिंग के सेशन में ही कुछ बड़ा करने वाली है। देखिए मैंने इस चीज़ के बारे में आपको पहले बता दिया था, जो जो हमने आज से दो तीन दिन पहले एक मूव देखी थी जहां पर बड़ी बड़ी कैंडलें बनी थी, वहां पर मैंने आपको बता दिया था कि मतलब यहाँ BANKNIFTY कुछ करने वाला है, कुछ बड़ा कर सकता है। सो फाइनली आज देखिए हम हमको वो फर्स्ट सेशन में देखने को मिल गया। तो जो जो लेवल्स मैंने कल बताए थे, देखिए सेम वही लेवल पर जो है मार्केट ने बाउंस बैक किया और सेम उसी लेवलों से जो है सेलिंग आई। तो चलिए मैं आप लोगों को लेकर चलता हूँ पांच मिनट के चार्ट में। उससे पहले हम डेली का यहाँ पर कैंडल अगर देखें तो देखिए कंटिन्यू जो है पीछे तीन दिनों से सेम कैंडलें बन रही थी और आज जो ये कैंडल बनी है ये एक हैमर टाइप की कैंडल बनी है। अब देखिए यहाँ पर एक ध्यान से देखने वाली बात ये है कि ये जो हाई यहाँ पर लग रहे हैं, देखिए जो चार पांच दिन से कंटिन्यू हाई लग रहे हैं वो सबके हाई सेम लग रहे हैं। आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा चार्ट, सबके हाई यहाँ पर देखिए, सबके हाई यहाँ पर सेम लग रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर दस नौ तारीख की कैंडल है, दस तारीख की है, मतलब ये पांच दिन कंटिन्यू हो गया। तो ये जो हमारा जो हाई जो लगा हुआ है वो तीस आठ सौ का जो एक रेजिस्टेंस है, एक बहुत हर्डल बना हुआ है, वो बहुत जबरदस्त रेजिस्टेंस बना हुआ है। और जब तक ये ब्रेक नहीं करता तब तक हम यहाँ पर एक लंबी जो है दूरी यहाँ पर अभी तय नहीं कर सकते। तीस आठ सौ का लेवल एक बार ब्रेक करने के बाद हम यहाँ पर एक बहुत जबरदस्त मूव देखने वाले हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। फिलहाल अगर हम यहाँ पर बैंक इस पर नजर मारे तो यहाँ पर ये BANKNIFTY एक रेंज में काम कर रहा है। ऊपर की जो रेंज बनी हुई है वो तीस हजार आठ सौ की है और जो नीचे की रेंज बनी हुई है वो लमसम तीस हजार तीन सौ के आसपास की है। तो हम कह सकते हैं कि पाँच सौ की अभी रेंज बनी हुई है। अब जिस तरह भी ब्रेकआउट होगा वहां पर हम पहला टारगेट पाँच सौ और दूसरा टारगेट हजार रुपए के लिए जाएंगे। चलिए अब मैं बात करते हैं, अब पंद्रह मिनट के चार्ट में मैं आपको लेकर चलता हूं और यहाँ पर हम देखिए लॉजिकली समझेंगे कि आज जो है BANKNIFTY में जो है किस तरह से जो है मूव हुई थी। ठीक है, तो हम यहाँ पर अब बात करने वाले, तो ये देखिए अब अगर आप यहाँ पर देखेंगे पहली ही कैंडल, ये जो पहली ही कैंडल थी, ये पहली कैंडल में ही कितना जबरदस्त यहाँ पर डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। पांच मिनट की कैंडल में चलते हैं और पांच मिनट की कैंडल में अब मैं आपको सारी चीजें यहाँ पर प्रॉपर बताऊंगा। देखिए ये जो एक हमारे लिए कल जैसा मैंने आपको बताया था ये देखिए कल मैंने आपको ये एनालिसिस करके बताई थी, यहाँ पर भी मैंने एक रेंज इस तरह से ड्रॉ की थी और मैंने आपको बताया था कि ये जिस तरह भी ब्रेक करता है, अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेक करता है तो हम बायर बन जाएंगे। मींस तीस हजार आठ सौ के ऊपर अगर क्लोजिंग आती है, इसके ऊपर अगर ट्रेड करना चालू कर देता है, सस्टेन करना चालू कर देता है, तो हम यहाँ पर जो है बायर बन जाएंगे। अदरवाइज ये जैसी रेंज ब्रेक होगी हम यहाँ पर सेलर बन जाएंगे। तो फाइनली देखिए जैसे ये रेंज ब्रेक हुई, ब्रेक होने के बाद ही हमने जो है सेल के ट्रेड डाल दिए थे, मीन्स हमने पुट बाय कर लिए थे। पुट बाय करना होता है हमको आ, मंदी की तरफ जाना। तो यहाँ पर देखिए हमने जो है कंटिन्यू यहाँ पर हमने तीन या चार ट्रेड कंटिन्यू जो है प्रॉफिट बुक करते गए, अगला ट्रेड लगाते गए, प्रॉफिट बुक करते गए, अगला ट्रेड लगाते गए। तो अब देखिए मैंने कल के सेशन में मैंने आपको बताया था, देखिए ध्यान से देखिएगा, मैं आपको पंद्रह मिनट में अब लेके चलूंगा, ठीक है ना। अब वहां पर जो है आपको क्लियर पिक्चर आपको दिखाई देगी। देखिए मैंने कल आपको बताया था कि यहाँ पर एक ऑलरेडी कल एक बॉटम बन चुका है। देखिए अगर आपने वीडियो ध्यान से देखी होगी, अगर नहीं देखी होगी वीडियो जाकर दोबारा देखिएगा। मैंने आपको देखिए बाइंग के बाइंग के लेवल्स बताए थे और सेलिंग के लेवल्स बताए थे। तो सेलिंग का लेवल मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि जैसे ही रेंज ब्रेक होगा, हम रेंज ब्रेकआउट के बाद हमने वहां पर ट्रेड करना है। देखिए कल जो मैंने जो है शीर्षक भी जो बनाया था, आप जाकर अगर देखेंगे तो मैंने वहां क्लियर कट बताया था कि range breakout, range breakout के ऊपर ही कल की हमारी वीडियो थी। अब देखिए मैंने यहाँ पर ये तो आपको बता दिया सेल के लिए, और बाइंग के लिए मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एक ऑलरेडी एक बॉटम बन चुका है। अब हमको यहाँ पर मे भी एक दूसरा बॉटम चाहिए और जैसे ही BANKNIFTY यहाँ पर दूसरा बॉटम बनाएगा यहाँ से बाउंस बैक कर सकता है। सो इस चीज का आपने ध्यान रखना है, कल की वीडियो में मैंने आपको ये बताया था। तो देखिए अब यहाँ पर अगर हम क्लियर कट यहाँ पर देखें, अब देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये पहला बॉटम हमारा कल बना था, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि सेलिंग जोन आपका यहाँ पर है और बाइंग जोन आपका यहाँ पर है। और इसके बाद देखिए यहाँ पर जैसे ही BANKNIFTY ने आज यहाँ पर ट्रेड किया, ट्रेड करने के बाद मतलब टच करने के बाद देखिए कितना जबरदस्त यहाँ से बाउंस बैक मिला है। इससे पहले हम बात करेंगे, देखिए जो हमारे लेवल्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट थे वो सारे आज जो है ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गए। ट्रेंड लाइन जो हमारी यहाँ पर मेन थी, ये देखिए ये मेन ट्रेंड लाइन थी, मीन्स यहाँ पर कहने का मतलब ये था कि यहाँ से बाउंस बैक आ सकता था। देखिए मैंने आपको वहां पर कंटिन्यू टेलीग्राम चैनल में चार्ट भी पोस्ट किया था कि यहाँ से बाउंस बैक हो सकता है, अगर यहाँ से बाउंस बैक नहीं होता है तो हम जो है यहाँ से बाउंस बैक कर सकते हैं। देखिए अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो आपको कोई ऐसा सिनेरियो ही नहीं दिखा होगा कि यहाँ पे कोई डोजी कैंडल बनी हो या कुछ भी, मतलब कोई आपको ट्रैप करने वाली कोई कैंडल बनी हो, ऐसी कोई कैंडल ही यहाँ पर नहीं बनी, ठीक है। और यहाँ पर जो कंटिन्यू फॉल करते हुए इस लेवल पर आई और मैंने आपको एक एरो का निशान बनाकर दे दिया था कि यहाँ से कंटिन्यू जो बैंक निफ्टी बाउंस बैक कर सकती है। सो अब यहाँ पर सेलर अलर्ट हो जाएं, अगर आप सेलिंग जोन में है तो आप अलर्ट हो जाइए और आपको जो है यहाँ पर आप जो है सेलिंग का ट्रेड स्क्वायर ऑफ कर देना चाहिए। ये चीज मैंने आपको टेलीग्राम चैनल में बता दिया था। तो देखिए मैं वहाँ टेलीग्राम चैनल में आपको हिंट में देते रहता हूँ, अपने चार्ट पोस्ट करते रहता हूँ, अपने आइडिया पोस्ट करते रहता हूँ। वहां से मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को बहुत हेल्प मिल रही होगी, आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखने में भी काफी हेल्प वहां से हो रही होगी।
देखिए अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जाके हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। वहां से देखिए आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। वहां पर कंटिन्यू अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं तो वहां पर आपको कंटिन्यू चार्ट वहां से आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। तो फाइनली देखिए यहाँ से जो जबरदस्त बाउंस बैक आया वो कितना जबरदस्त यहाँ से बाउंस बैक था। अब देखिए मैंने आपको एक चार्ट भी मैंने पोस्ट किया था, यहाँ पर दो मिनट के चार्ट में शायद मैंने आपको वो पोस्ट किया था। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा था मैं आपको देखिए बताता हूँ। यहाँ पर सारी चीजें मैं आपको लॉजिक के साथ बताने की कोशिश करूंगा। अब यहाँ पर देखिए कंटिन्यू, ये देखिए एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर फॉलो कर रहा था। ये ट्रेंड लाइन एक कंटिन्यू इस तरह से, सॉरी मैं यहाँ पर ट्रेंड लाइन लेता हूँ, ये पिच फॉक लग गया यहाँ पर। तो ये देखिए ये जो ट्रेंड लाइन था, तो मैंने आपको इस तरह से एक चार्ट मैंने पोस्ट किया और मैंने यहाँ पर आपको एक एरो का निशान बना कर दिया कि अगर ये एरो अगर मीन्स यहाँ से ट्रेंड लाइन ब्रेक होता है तो आप यहाँ का स्टॉप लॉस रखकर यहाँ पर लॉन्ग जा सकते हैं। तो फाइनली देखिए अगर आपने यहाँ पर भी एंट्री ली होगी तो आपका स्टॉप लॉस कहीं भी हिट नहीं हुआ है, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको पंद्रह मिनट के चार्ट में चल के हम बात कर लेंगे कि हमको कल किस तरह से ट्रेड करना है। तो चलिए अब यहाँ पर पंद्रह मिनट का हमने चार्ट खोल लिया। अब मैं आपको बताऊंगा कल किस तरह से ट्रेड करना है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए अगर यहाँ पर कल गैप मीन्स तो समझ लीजिए यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग होती है, तो फ्लैट ओपनिंग होने के बाद मान लीजिए ऊपर की तरफ निकलता है तो ये आपका सेलिंग जोन है, यहाँ से आप सेल कर सकते हैं, बट यहाँ पर कंफर्मेशन के बाद, because अगर मैं आपको एक चीज बताऊं, यहाँ ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर मल्टी टाइम मल्टी टाइम यहाँ पर टेस्ट हो चुका है, one time, two time, three time, यहाँ फोर टाइम, ठीक है ना। और मे बी कल यहाँ पर फिफ्थ टाइम टेस्ट करने के बाद इसको ब्रेकआउट कर दे, ऐसा हो सकता है, ऐसी मोस्ट प्रोबेबिलिटी मेरे को यहाँ पर लग रही है, क्योंकि चार टाइम ये लेवल टेस्ट हो चुका है और कोई भी लेवल अगर बार बार टेस्ट होता है तो वो लेवल वीक हो जाता है। सो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग होती है और फ्लैट ओपनिंग होने के बाद यहाँ पर अगर आपको कैंडल की कंफर्मेशन मिले तो ही आपको सेल करना है, अदरवाइज आपको सेल नहीं करना है। अगर देखिए यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है और गैप डाउन ओपनिंग होने के बाद आपको कहीं इस लेवल के आसपास मिलता है, ध्यान रखिएगा, जैसे अगर आपने आज मिस किया होगा तो कल मिस मत करिएगा। अगर आपको इस लेवल के आसपास मिलता है तो बैंक निफ्टी यहाँ ट्रिपल बॉटम पैटर्न बना रही होगी। यहाँ देखिए फर्स्ट बॉटम है, ये सेकंड बॉटम है, और यहाँ पर अगर कल बैंक निफ्टी आपको यहाँ पर मिलती है तो कल यहाँ पर ट्रिपल बॉटम बनेगा और ट्रिपल बॉटम बनाने के बाद फिर इसी तरह का एक बाउंस बैक आपको कल देखने को मिल सकता है। सो इस चीज का ध्यान रखिएगा। अगर देखिए अब मैंने आपको गैप डाउन के बारे में बता दिया और फ्लैट ओपनिंग के बारे में बता दिया। अब देखिए मान लीजिए यहाँ पर कोई अच्छी न्यूज आ जाती है और यहाँ से आ, हमारी जो ओपनिंग होती है वो तीस हजार आठ सौ के ऊपर ही ओपनिंग होती है। मीन्स मान लीजिए अगर तीस हजार चालीस, तीस हजार आठ सौ पचास के ऊपर ओपन होती है और पांच से सात मिनट वहां पर अगर सस्टेन कर गया तो वहां पर आप लॉन्ग कर सकते हैं, वहां पे कोई इश्यू नहीं है। Because देखिए हमको एक इसकी क्लोजिंग चाहिए। अगर यहाँ पर गैप अप ओपन ही यहाँ पर सौ डेढ़ सौ पॉइंट्स का गैप अप ओपन हो जाता है तो वहां से हम कंटिन्यू लॉन्ग जा सकते हैं। देखिए सौ डेढ़ सौ पॉइंट्स का गैप अप होना भी ज्यादा हो जाएगा, अगर आठ सौ पचास के आसपास हो तो वो बहुत अच्छा गैप अप ओपन रहेगा, वहां से हम जो है लॉन्ग जाने के लिए सबसे अच्छा बेस्ट सिनेरियो वहां पर हो सकता है। दूसरा देखिए मैं आपको यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन इस तरह से ड्रॉ करूंगा और ये ट्रेंड लाइन भी अगर अगर आपको यहाँ फ्लैट ओपन होने के बाद यहाँ ब्रेकआउट होते हुए दिखाई दे तो यहाँ से आप जो है सेल की एंट्री बना सकते हैं। टारगेट आपका यही लेवल रहने वाला है। देखिए ये ऊपर हमारा सेलिंग जोन है, ये हमारा बाइंग जोन है, बट ये सेलिंग जोन जो ऊपर का था ये मल्टी टाइम टेस्ट हो चुका है। सो यहाँ पर जो है ध्यान से आपको सेल करना है। Confirmation, candle confirmation, technical confirmation या डाटा एनालिसिस कंफर्मेशन के बाद ही आपको यहाँ पर सेल साइड के ट्रेड बनाने हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये चीजें जो मैंने आपको बताई आपको समझ में आ गई होंगी। अगर समझ में नहीं आई है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको उस चीज को जो है आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। चलिए अब चलते हैं बैंक निफ्टी के चार्ट में, और बैंक निफ्टी के चार्ट में मैं आपको लेकर चलता हूं और यहां पर हम इसकी एनालिसिस करेंगे जो बैंक निफ्टी में स्टॉक्स ट्रेड करते हैं। तो देखिए एक्सिस बैंक, एक्सिस बैंक अभी कंटिन्यू अपनी रेंज में ही चल रहा है और जो रेंज है यहाँ पर नीचे पांच सौ नब्बे की है और ऊपर जो है छह सौ तीस के चालीस के आसपास की है। तो जब तक ये रेंज का ब्रेकआउट नहीं हो जाता तब तक हम अभी यहाँ पर ट्रेड नहीं करेंगे। रेंज ब्रेकआउट होने के बाद हमको यहाँ पर एक क्लियर कट ट्रेड मिलने वाला है। नेक्स्ट है हमारा बंधन बैंक। तो देखिए बंधन बैंक मैंने आपको बताया हुआ है कि जब तक ये ट्रेंड लाइन के ऊपर है तब तक हम यहाँ पर बुलिश हैं, और यहाँ पर अगर ये तीन सौ चार सौ के नीचे जब तक इसकी क्लोजिंग नहीं आएगी तब तक हम इसको बाइंग साइड के लिए ही देख रहे हैं। अगर हम यहाँ पर आप ध्यान से देखें तो ये यहाँ पर एक देखिए इनसाइड कैंडल बनी हुई है। अगर आप यहाँ पर ट्रेड करना चाहते हैं तो कल एक छोटे से टारगेट के लिए मीन्स चार सौ आठ के नीचे सेल कर सकते हैं और आपका टारगेट जो रहेगा यहाँ पर चार सौ के आसपास रहेगा। नेक्स्ट है हमारा H D F C bank. तो फाइनली देखिए H D F C bank को हम काफी दिनों से ट्रैक कर रहे थे और मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर चौदह सौ दस के ऊपर की बाइंग आपको यहाँ पर बनानी है। तो फाइनली देखिए इसी लेवल पर बार बार सस्टेन करने के बाद आज इसने हैमर कैंडल बनाई है और कुछ थोड़ी सी क्लोजिंग जो है कहें अगर तो ये ट्रेंड लाइन के बाहर थोड़ी सी क्लोजिंग इसने दी है। अब यहाँ पर कल अगर आज के हाई को क्रॉस करता है तो हम यहाँ पर बाइंग के लिए जाएंगे। मीन्स अगर कल ये तेरह सौ पंचानवे का लेवल निकालता है तो हम यहाँ पर चौदह सौ दस रुपए के लिए ट्रेड कर सकते हैं। अगर चौदह सौ दस के ऊपर निकलेगा तो हम वहां पर क्लियर कट बाइंग के लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा आई सी आई सी आई बैंक। तो आई सी आई सी आई बैंक देखिए कंटिन्यू हायर हाई और हायर लो बनाते हुए ऊपर की तरफ चले जा रहा है। जो मैंने कल आपको बताया था कि इसके हाई के ऊपर पाँच सौ अट्ठाईस के ऊपर आपने यहाँ पर ट्रेड करना है, तो फाइनली देखिए पाँच सौ अट्ठाईस का आज लेवल नहीं आया। कल अगर आपको ये पाँच सौ अट्ठाईस के ऊपर मिलता है तो आप यहाँ पर बाइंग का ट्रेड बना सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा इंडसइंड बैंक। तो इंडसइंड बैंक देखिए अभी एक रेंज में आ गया है। यहाँ पर देखिए कंटिन्यू यहाँ पर सात से आठ दिन हो चुके हैं, ट्रेडिंग सेशन सात से आठ हो चुके हैं, जो कि मतलब इस रेंज को ब्रेक नहीं कर रहा है। अभी देखिए जब तक ये रेंज ब्रेक ना करे तब तक आप इसमें बीच में ट्रेड मत करिए, because ये जो है ट्रैपिंग जोन है, यहाँ पर ट्रैप हो सकते हैं आप, आपके स्टॉप लॉन्ग हंटिंग हो सकती है। नेक्स्ट है हमारा कोटक बैंक। तो कोटक बैंक देखिए जैसे मैं आपको बता रहा हूँ इस टाइम मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है पैटर्न, बहुत स्ट्रॉन्ग पैटर्न लग रहा है। फाइनली देखिए यहाँ पर आज इसने क्लोजिंग करने की कोशिश की है, उन्नीस सौ पचास के ऊपर ही क्लोजिंग हमको चाहिए थी। तो फाइनली आज जो इसने आज उन्नीस सौ इक्यावन की क्लोजिंग दी है, तो हम इसको क्लोजिंग बहुत अच्छी क्लोजिंग भी नहीं कह सकते हैं, because candle जो है अगर हम कहें तो पूरी जबरदस्त कैंडल भी नहीं बनी है, बट ये क्लोजिंग एक अच्छी क्लोजिंग है। अब यहाँ पर हम जो है एंट्री कर सकते हैं। यहाँ पर उन्नीस सौ साठ रुपए के ऊपर हम यहाँ पर जो है कल इंट्राडे में ट्रेड कर सकते हैं। हमारा टारगेट जो रहेगा वो रहेगा उन्नीस सौ अस्सी और दो हज़ार का टारगेट रहेगा। नेक्स्ट है हमारा देखिए आर बी एल बैंक। तो आर बी एल बैंक देखिए मैंने आपको बताया था कि जब तक हम ट्रेंड लाइन के ऊपर हैं तब तक हम जो है इसको सेल के लिए नहीं देखेंगे। और ये जो जो दो सौ तीस का लेवल है, जब तक दो सौ तीस के लेवल के नीचे क्लोजिंग नहीं आती तब तक हम इसको सेल के लिए नहीं जा रहे हैं, because देखिए ये एक रेजिस्टेंस था, इस ये रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट होने के बाद फिर जो है आर बी एल बैंक इसी के पास आकर ट्रेड कर रहा है। मीन्स जो रेजिस्टेंस था वो अब सपोर्ट बन चुका है और सपोर्ट के आसपास देखिए अब एक हैमर कैंडल बन चुकी है। आप मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसका मतलब समझ चुके होंगे। अगर आप मतलब समझ चुके हैं तो कल आपको यहाँ पर बाइंग बनानी है। आज के डे के हाई के ऊपर दो सौ चालीस के ऊपर आप यहाँ पर बाइंग बना सकते हैं। यहाँ पर आपका टारगेट दो सौ तिरालीस, दो सौ छियालीस और दो सौ पचास का होने वाला है। नेक्स्ट है हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भी देखिए ये भी एक रेंज में ही काम कर रहा है। रेंज का ब्रेकआउट होने दीजिए, बीच में यहाँ पर ट्रेड करने की जरूरत नहीं है। बीच में ट्रेड करना मतलब अपना स्टॉप लॉस यहाँ पर देना है। सो यहाँ पर इसको बीच में ट्रेड मत करिएगा। ऊपर का जो जोन है देखिए वो दो सौ पचहत्तर के ऊपर की क्लोजिंग हमको चाहिए, या फिर अगर नीचे क्लोज हो तो ये कम से कम दो सौ सत्तर के नीचे क्लोज हो या दो सौ पैंसठ के नीचे क्लोज हो। देखिए नीचे की तरफ तो मैं अभी नहीं देख रहा हूं, मैं देख तो भी ऊपर की तरफ ही रहा हूं, because जो बैंक निफ्टी में जो आज पैटर्न जो कंप्लीट हुआ है वो पैटर्न एक बहुत जबरदस्त पैटर्न दिख रहा है मेरे को। ये देखिए अगर मैं इसको वन डे का चार्ट में आपको मैं लगा के दिखाऊं तो ये पैटर्न मेरे को बहुत अच्छा पैटर्न मेरे को दिख रहा है। देखिए ऐसे ही पैटर्न मैंने आपको आई सी आई सी आई बैंक में भी दिखाए हुए हैं, ऐसे ही पैटर्न मैंने आपको कोटक बैंक में भी दिखाए हुए हैं। Because ये जब ब्रेकआउट होगा तो बहुत जबरदस्त ब्रेकआउट होगा। देखिए अभी हम जब तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हैं, ये जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ करी है, तो जब तक हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हैं तब तक हम जो है यहाँ पर हमको डरने की जरूरत नहीं है, तब तक हम जो है ऊपर जो है बाइंग की तरफ जा सकते हैं। बस हमको देखिए डरा क्या रहा है, डरा रहा है हमको यहाँ पर ये R S I, R S I जो देखिए यहाँ पर नेगेटिव डाइवर्जेंस जो इसने बनाया हुआ है, बस यहाँ पर थोड़ा सा हमारा जो है कॉन्फिडेंस लूज कर सकता है। बट देखिए हम जो है डाटा के हिसाब से हम ट्रेड करते हैं, अपने टेक्निकल के हिसाब से ट्रेड करते हैं, सो हमको यहाँ पर डरने की जरूरत नहीं है। अगर आप अपना रिस्क मैनेज करके चलते हैं तो यहाँ पर आपको किसी चीज की डरने की जरूरत नहीं है। दूसरा देखिए आज जो है मतलब एक हमने एक बहुत बड़ी अचीवमेंट ली है। आज हमने जो एक प्रॉफिट बनाया है वो one is to twenty two का बनाया है। देखिए मैंने एक तीस हजार पांच सौ की कॉल जो मैंने लास्ट ट्रेड लिया था, नौ नौवां ट्रेड था मेरा वो, तो उसको देखिए मैंने लिया था दो सौ अस्सी के लेवल पर और वहां पर एक बहुत छोटा सा स्टॉप लॉस मींस दो सौ पचहत्तर का स्टॉप लॉस लगाकर मैं लॉन्ग करने जा रहा था, because वो मेरे को कंफर्म बिल्कुल लग रहा था, because data भी जो है लॉन्ग साइड की तरफ ही बता रहा था। सो वहां पर मैंने पांच पॉइंट का स्टॉप लॉस लिया और नियर अबाउट एक सौ दस पॉइंट का वहां पर जो है प्रॉफिट हमने लिया है। देखिए हमने जो बुक किया वो तीन सौ नब्बे के आसपास बुक किया, बट जो तीस पांच तीस पांच सौ की कॉल ने जो हाई लगाया वो लगाया था चार सौ चौदह चार सौ पंद्रह के आसपास, बट हमने तीन सौ नब्बे के आसपास बुक कर लिया था। मींस कहने का मतलब ये है देखिए हम सिर्फ पांच रुपए स्टॉप लॉस के साथ हमने एक सौ दस रुपए यहाँ पर मतलब बुक किया, means one is to twenty two. इससे पहले देखिए मेरा जो हाईएस्ट रिकॉर्ड है वो one is to thirty one है, जो हमारा मैंने दो हज़ार उन्नीस में मैंने बनाया था। वहां पर भी कुछ इस तरह का स्टॉप लॉस था, चार से पांच पॉइंट का स्टॉप लॉस था और मूव बहुत अच्छी हमने कैप्चर करी थी। तो ये जो है दो हज़ार बीस का मेरा सबसे बड़ा रिस्क रिवार्ड रेशियो है, जो हम कह सकते हैं one is to twenty two का। So I am very happy today, इस अचीवमेंट जो है मेरे को आज मिली है, बहुत मेरे को खुशी है। सो, आप लोग भी जो है टेक्निकल एनालिसिस सीखिए, परफेक्ट होइए, अपने प्रैक्टिस कंटिन्यू करते रहिए। ये सब चीजें कोई बड़ी बात नहीं, अगर कंटिन्यू प्रैक्टिस करते हैं तो ये बहुत जल्दी आप भी जो है इसको अचीव कर लेंगे। चलिए अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल की वीडियो में। जय हिंद।